नमस्कार दोस्तों, मैं kissabaaz walla लेकर आया हूँ विश्वविख्यात लेखकों की कहानियों का गुच्छा। दोस्तों, अगर हमारी कहानी आपको पसंद आए तो इसे लाइक, Subscribe और शेयर ज़रूर करें। तो आइए बिना देर किए शुरू करते हैं आज की कहानी। कहानी का शीर्षक है jheel ki beti. इसे लिखा है yashpal jain ने। डल झील कश्मीर का बहुत बड़ा आकर्षण है। अपने कश्मीर प्रवास में हम लोग अक्सर शिकारे में झील की सैर करने चले जाते थे। एक दिन शाम खाली थी, संयोग से हमारा परिचित शिकारे वाला गफ्फारा मिल गया। फिर क्या था, बैठे उसके शिकारे में और घूमने चल पड़े। गफ्फारा बोला, साहब मैं आज आपको तैरती खेती दिखाऊंगा। इतना कहकर उसने कोई तान छेड़ दी और मौत से नाव को खेता हुआ काफ़ी दूर ले गया। उसके बाद सैर कराता हुआ वहाँ पहुँचा जहाँ पानी की सतह के ऊपर कई प्रकार की खेती हो रही थी। नाव को रोककर बोला, यहाँ आप उतर पड़िए और देख लीजिए कि इंसान ने कैसा करिश्मा कर दिखाया है। हम लोगों ने डरते डरते नीचे पैर रखा कि कहीं धरती के साथ अंदर पानी में न चले जाएं, पर हमारा वह भय निराधार निकला। फिर तो बेधड़क इधर उधर घूमने लगे। नीचे काफ़ी गहरा पानी था, ऊपर घास की मदद से मिट्टी जमा कर खेती की गई थी। घूम घाम कर फिर नाव में आ गए और अब कमल के फूलों और बड़े बड़े पत्तों के बीच से नाव निकलता हुआ गफ्फारा दूसरी ओर चला। इतने में क्या देखते हैं कि एक पतली तीर जैसी नाव पर एक कश्मीरी किशोरी खड़ी हम लोगों को देख रही है। गफ्फारा ने कहा, साहब जानते हैं लड़की कौन है? हमारे इनकार करने पर बोला, यह यहाँ के जमींदार की लड़की है। ये जो खेत आप देखते हैं सब इसी की जायदाद है। हमारी कुछ दिलचस्पी पैदा हुई। गफ्फारा ने शिकारे की रफ्तार धीमी कर दी। बोला, साहब यह बहुत बड़े आदमी की लड़की है। शाम को यहाँ आती है और घर के लिए साग तरकारी वगैरह ले जाती है। अभी इसकी शादी नहीं हुई है। हमने कहा, इसे यहाँ बुलाओ। गफ्फारा बोला, जनाब इसका बड़ा ऊंचा दिमाग है, आप बुलाइए, आवेगी नहीं। हमने कहा, नहीं हम नहीं बुलावेंगे, तुम बुलाओ। गफ्फारा मुस्कुराया। नाव को उसने रोक दिया और लड़की को आने का संकेत किया। लड़की कुछ सहमी, लगा वह नहीं आवेगी। तब गफ्फारा ने उससे कश्मीरी में कुछ कहा। उसके बाद वह अपनी पतली सी नाव को खेकर सपाटे से हमारे पास आ गई। वह jheel ki beti थी। डल जितनी सुंदर थी, बेटी उससे भी अधिक सुंदर थी। बड़ी स्वस्थ और निर्भीक, शहजादी जैसी लगती थी। वह हमारी भाषा नहीं जानती थी, हम उसकी भाषा नहीं जानते थे। हमने गफ्फारा की मार्फत उससे पूछा, उसके पिता कहाँ रहते हैं, उनके पास कितनी खेती है, कितनी उससे आमदनी हो जाती है, घर में कितने लोग हैं, झील में अकेले आते उसे डर नहीं लगता, आदि आदि। उसने मुस्कुराहट के साथ सारी बातों के उत्तर दिए। उसकी नाव में मक्की के भुट्टे और कमल गट्टे रखे थे। उनकी ओर संकेत करके हमने कहा, क्या ये भुट्टे और कमल गट्टे हमें नहीं दोगी? उसने बहुत से भुट्टे और कमल गट्टे हमारी ओर बढ़ा दिए।
हमने उसे रोका, कहा, नहीं, हमने तो यूँ ही कहा था, हमें नहीं चाहिए। तुमने अपने घर के लिए नहीं इकट्ठा किया है, ले जाओ। पर वह नहीं मानी। ज़बरदस्ती काफ़ी भुट्टे और कमलगट्टे हमारी नाव में पहुंचा दिए। इनके पैसे कितने हुए? हमने पूछा। पैसे? कैसे पैसे? उसने गफ्फारा के द्वारा विस्मय से उत्तर दिया, ये जो चीज़ें तुमने दी हैं उनके। हमने पैसे लेने के लिए आग्रह करते हुए कहा। उसकी मुस्कुराहट गंभीरता में परिणत हो गई। माथे पर बल डालकर मुंह बनाकर उसने कहा, आपने हमें समझ क्या रखा है? आप हमारे खेत पर आए हैं, हमारे मेहमान हैं, आपके मन में पैसे देने की बात कैसे आई? इतना कहकर उसने डांड उठाया और हम कुछ कहें कि उससे पहले ही अपनी तीर सी नाव को तेज़ी से चलाकर अपने रास्ते बढ़ गई। तभी झील में एक साथ लहरें उठीं, मानो अपनी बेटी पर गर्व करते हुए माँ पुलकित हो रही हो। धन्यवाद।